Friends, welcome to Career Humsafar, सफ़र कामयाबी तक। होप कि आप सब अच्छे होंगे और आपकी होली काफ़ी अच्छी मनी होगी। लेकिन यह होली और भी अच्छी हो, इसे लेकर कर करके ज़रूरत है एक पोस्ट पाने की ऑफिसर वाली। इसके लिए आपने 68 BPSC प्रीलिम्स का एग्ज़ाम भी दिया होगा। होप सो कि आप अच्छा स्कोर कर पा रहे हो। और कई लोग ऐसे भी हैं जो कि पिछली बार की अपेक्षा काफ़ी कम स्कोर आ रहा हो और वे हताश होंगे। तो उनकी टाइम यूटिलाइज हो, वह मोटिवेट हो चीज़ों को लेकर कर करके और आगे की उनकी रणनीति क्या हो, इस संदर्भ में मैं इस एक छोटी सी वीडियो को लेकर करके आया हूँ। होप सो कि यह आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो और हम जो आगे इनिशिएटिव लेने को हैं इसमें पार्टिसिपेट कर कर करके आप काफ़ी अच्छा कर पाएँ अपने प्रिपरेशन को लेकर कर करके। तो देखिए, जैसा कि लगभग एक महीना प्रीलिम्स एग्ज़ाम को लेकर कर करके हो चुका है, यानी 12 फेब को यह एग्ज़ाम हुआ था। बीपीएससी ने 13 या 14 से ही पोल कराना शुरू कर दिया कि आपका एक्सपेक्टेड मीन्स मार्क्स कितना आ रहा है, आप उस मार्क्स को इंटर करें। जबकि अब स्टूडेंट कहाँ से यह मार्क्स है जो इंटर करे, कोई ऑथेंटिक आंसर की हो तब तो बीपीएससी खुद आंसर की जारी करती है, उसमें उसे बदलाव करना पड़ता है। तो इस चीज़ को लेकर करके फिर भी लोगों ने कई सोर्स से मिलाया, उसके बाद है जो अपने हिसाब से मार्क्स इंटर कर दिया। और मार्क्स इंटर करने के बाद आपने देखा होगा कि एक टाइम आपको स्कोर यह दिख रहा होगा, एक्सपेक्टेड मार्क्स हैं जो कितना 100। अच्छा, तो इस चीज़ को लेकर के काफ़ी लोग मीन्स चिंतित थे और यह भी सोचना चाहिए कि यह कितने कैंडिडेट का मार्क्स है, है ना। क्या जितना कैंडिडेट ने एग्ज़ाम में अपीयर किया उतने कैंडिडेट्स के थे? नहीं। It means इससे एक्चुअल फिगर को पता लगाना मुश्किल कहा जा सकता है कि इससे एग्जैक्ट फिगर का तो पता नहीं लगाया जा सकता है, क्योंकि कई सारे अच्छे अच्छे कैंडिडेट्स ने मार्क्स इंटर नहीं किया है ना। तो यह भी हो सकता है कई जिनका मार्क्स लो है उन्होंने भी नहीं किया है। तो समझ सकते हैं मात्र अठारह हज़ार ही, अठारह हज़ार का ही डाटा है और शुरू वाला डाटा भी गड़बड़ है। तो यहाँ से तो खैर एग्जैक्ट पता नहीं लगाया जा सकता है, लेकिन ग्राउंड लेवल की मैं बात करूँ, जैसा कई सारे हमारे मित्र हैं या फिर कई सारे स्टूडेंट्स हैं या फिर कई सारे और भी लोग हैं जो मीन्स कनेक्ट में रहते हैं, तो उन सबसे बातचीत करने के बाद मैं यह निष्कर्ष पे पहुंचा हूं कि ज़्यादातर जो कैंडिडेट्स हैं उनके मार्क्स 80 से 90 के बीच में घूम रहा है। कुछ कैंडिडेट्स मीन्स बहुत, बहुत से कैंडिडेट नहीं है ना, कुछ कैंडिडेट 90 प्लस हैं और 100 प्लस हमें स्कोर सुनने को मिला ही नहीं है, है ना। It means पहले के अपेक्षा भी देखा जाए, जैसे सिक्सटी सेवेंथ में हुए, इसके पहले सी डी पी ओ का भी हमने कटअप का अनुमान लगाया था, कई लोगों ने भर भर कर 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 कमेंट में लिखा भी था, क्या लिखा होगा आप समझ ही पा रहे होंगे, ठीक है। लेकिन एग्जैक्ट डिट्टो जो हमने कटअप बताया था वही कटअप गया था, नहीं तो आप देख सकते हैं वीडियो का डेट और सी डी पी ओ जो प्रीलिम्स का रिजल्ट है उसका डेट, तो दोनों से आपको पता चल जाएगा <clears throat> कि जो हमने बताया था क्या उसी के अराउंड रहा कि नहीं। क्योंकि देखिए लोग ग्रुप में रहने से यह पता चल जाता है कि हाँ किस प्रकार का कैंडिडेट है मार्केट में और कितना स्कोर इसके सीट के अकॉर्डिंग, क्वेश्चन के डिफ़िकल्टी लेवल के अकॉर्डिंग जा सकता है, तो लगभग अनुमान लग जाता है, है ना। अब देखिए यह मैं नहीं कर रहा कि हाँ नब्बे ही जाएगा एग्जैक्ट, लेकिन हाँ इसके आसपास की मैं बात कर रहा कि नाइन्टी के पास में आप हैं, है ना, नाइन्टी जनरल, तो इसके आसपास अपने कैटेगरी के हिसाब से सोचिए, मेंस की प्रिपरेशन में जुट जाइए, क्योंकि आपके पास टाइम बचने को नहीं है। और सिक्सटी नाइन्थ भी यदि आपको देना पड़े आगे तो क्या बिना मेंस की प्रिपरेशन की हो जाएगी? नहीं भाई, लोग लगे हुए हैं, काफ़ी जम कर करके लगे हुए हैं, है ना। बहुत से लोग सेक्रेटिव तरीके से होते हैं, आपको मार्केट में वो दिखते भी नहीं हैं, है ना। कई सारे कैंडिडेट्स, कई सारे हम लोग के ही मित्र हैं, है ना, आपको दिखेंगे नहीं, ना तो कहीं सोशल मीडिया पे दिखेंगे, ना ही कमेंट में आपको नंबर वो शो करते दिखेंगे, या मीन्स कहने का मतलब समझ रहे हैं, वह सेक्रेटिव तरीके से लगे होते हैं और आपको ओरिजिनल कंपटीशन का पता नहीं चल पाता है। इवन मैं बात करूं सिक्सटी फोर्थ के टाइम, है ना, ऐसा लगता था कि जो कंपटीशन है काफ़ी मीन्स कम लोगों के बीच है और बहुत ज़्यादा टैलेंटेड लोग इसमें नहीं। उसी समय से तो इसमें थोड़ी बाहर आ गई थी सिक्सटी फोर्थ के टाइम से ही, तो यह दिखती नहीं थी कंपटीशन। लेकिन जब फाइनल सिलेक्शन हुआ सिक्सटी फोर्थ में और जो कैंडिडेट उभर कर कर करके आए, तो पता चला कि कंपटीशन तो किसी अन लेवल पे ही था, ठीक है। तो आपको जो दिखता है एक नॉर्मल तरीके से, वह उस तरह का कंपटीशन नहीं है, है ना। कंपटीशन थोड़ी क्या गहराई में चली गई है bpsc की, तो इसलिए आपको बैठना नहीं है, चीज़ों को तैयार करने की क्या है ज़रूरत है। यदि आपका स्कोर नब्बे के आसपास आ रहा है और उसके हिसाब से आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से चीज़ों को देख सकते हैं, दो नंबर चार नंबर आगे पीछे, नब्बे प्लस वाले तो खैर बिंदास तरीके से लगे, है ना। और अस्सी से नब्बे के बीच जो भी कैंडिडेट्स हैं तो उन्हें तो, है ना, उन्हें भी रुकने नहीं चाहिए मेरे हिसाब से। अभी आप मेंस की तैयारी कीजिए, और इसमें कई सारी कंट्रीब्यूशन अपनी भी होगी, है ना, कुछ वीडियोस आपको अवेलेबल होएंगे भी, ठीक है। किसी प्रकार का डाउट भी रहे तो आप चीज़ों को लेकर करके कमेंट बॉक्स में लिखिए और खुद को मोटिवेट रखिए। यदि आपको ऑफिसर बनना है तो अगली होली काफ़ी रंगीन हो, काफ़ी कॉन्फिडेंस वाली हो, लोगों के यहाँ से आए तो हाँ एज एन ऑफिसर, है ना, खुद को है जो रिप्रेजेंट करे। तो इस चीज़ को लेकर करके आपको दिन रात एक कर कर करके मेहनत करने की ज़रूरत है। अभी जो भी बीत गया है टाइम, है ना, जहाँ भी बीत गया है टाइम, उसे भूलते हुए आगे की प्रिपरेशन को आपको जारी रखनी चाहिए, चाहे वह कहीं से भी हो, सेल्फ स्टडी के माध्यम से हो, किसी कोचिंग के माध्यम से हो, थोड़ी सी आपको रन अप करने की खुद को ज़रूरत है। तो इसी संदर्भ में आ, मुझे लगा कि यह वीडियो आपके लिए करनी चाहिए। तो मिलते हैं, बाकी किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें। स्टडी मटेरियल को लेकर कर करके जो पैटर्न चेंज हुआ है इसे लेकर करके, ऑप्शनल में जो क्वेश्चंस आएंगे उसे कहाँ से प्रिपेयर करें, क्या उसके लिए कोचिंग ज़रूरी है नहीं है, तो इन सभी चीज़ों को लेकर के किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप अपने कमेंट बॉक्स में बिंदास तरीके से लिख सकते हैं। बाकी और भी अपडेट के लिए अपने टेलीग्राम चैनल Career Humsafar को ज्वाइन ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगी हो तो अच्छा लगने पे वीडियोस को लाइक तो करना ही चाहिए आपको, और आगे की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद।